नरेंद्र मोदी जी चाहते हैं कि देश में अमीर लोग 22-25 लोग अमीर रहे और गरीब लोग गरीब रहे। भाई और बहनों, नरेंद्र मोदी जी ने 16 लाख करोड़ रुपया 22 लोगों का कर्जा माफ किया है। 22 लोगों का 16 लाख करोड़ रुपया, 16 लाख करोड़ रुपया मतलब 24 साल का मनरेगा का पैसा नरेंद्र मोदी जी ने 22 लोगों के जेब में डाल दिया। हमने कर्जा माफी की थी सत्तर हजार करोड़ रुपए की। नरेंद्र मोदी जी ने 24 साल अगर कर्जा माफी हो तो उतना पैसा नरेंद्र मोदी जी ने 22 लोगों का कर्जा माफ किया है। अब सवाल उठता है कि कांग्रेस पार्टी और इंडिया गठबंधन क्या करेगी। मैं आपको आज amethi की जनता को, माताओं बहनों को यह बताने आया हूं, भाइयों और बहनों, अगर वो 22 अरबपति बना सकते हैं तो हम लोग, खड़गे जी, राहुल गांधी, अखिलेश यादव, हम करोड़ों लाखपति बना सकते हैं। amethi के गरीब लोगों से कह रहा हूं, अच्छी तरह सुनिए। 4 जून amethi के सारे के सारे गरीब लोगों की लिस्ट बनेगी, Uttar Pradesh के गरीब लो, लोगों की लिस्ट बनेगी, हर प्रदेश के गरीब लोगों की लिस्ट बनेगी 4 जून। अभी ताली मत बजाओ, अभी मैंने बात बोली नहीं। 4 जून लिस्ट बनेगी। हर गरीब परिवार में से, amethi के हर गरीब परिवार में से एक महिला का नाम चुना जाएगा। एक महिला का नाम amethi के हर गरीब परिवार में से चुनी जाएगी। वैसे ही जैसे amethi में होगा वैसे पूरे हिंदुस्तान में होगा। और फिर 5 जून को हम कानून बना देंगे। भाइयों और बहनों, amethi के हर गरीब परिवार में एक महिला चुनी जाएगी, उसके बैंक अकाउंट में साल का दस हजार नए, पचास नए, सत्तर हजार नए, अस्सी नए, नब्बे नहीं, साल का 1 लाख रुपया बैंक अकाउंट के अंदर।
चार जुलाई आठ हजार पांच सौ रुपए बैंक अकाउंट के अंदर, चार अगस्त आठ हजार पांच सौ रुपए हर महीने पहली तारीख खटाखट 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 अंदर। मीडिया वाले जो बोलना चाहते हो बोलो, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। और मैं बता रहा हूं, ज्यादा बोला ज्यादा बोला तो एक लाख नहीं दो लाख कर देंगे। मैं तंग आ गया हूं। चौबीस घंटा मीडिया वाले अमीरों की बात करते हैं, अंबानी की शादी दिखाते हैं, आठ करोड़ की घड़ी दिखाते हैं और गरीब गरीबों की बात कभी नहीं करते। इसीलिए एक लाख रुपए हर गरीब परिवार के बैंक अकाउंट में साल का आठ हजार पांच सौ रुपए खटाखट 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 महीने का अंदर। नरेंद्र मोदी जी ने किसानों का कर्जा माफ नहीं किया। amethi के सारे के सारे गरीब किसानों का कर्जा माफ हम करके दिखाएंगे। amethi में, Uttar Pradesh में आपको सही दाम नहीं मिलता। किसानों को अनाज के लिए, शुगर केन के लिए, आलू के लिए, गन्ने के लिए सही दाम नहीं मिलता। मार्केट में जाओ, कुछ भी खरीदो, उसका सही दाम मिलता है। चिप्स का पैकेट खरीदो, उस पे प्राइस लिखी होती है। मगर जब किसान अपनी मेहनत का अनाज, शुगर केन बेचना चाहता है तो उसे कहा जाता है भैया तुम्हें सही पैसे नहीं मिलेंगे, सही दाम नहीं मिलेगा। इसीलिए amethi के सारे के सारे किसानों अच्छी तरह सुनो, चार जून के बाद कानूनी मिनिमम सपोर्ट प्राइस आपको मिलेगी। आपके मेहनत का सही पैसा आपको हिंदुस्तान की सरकार, इंडिया की सरकार देगी। यहां पे amethi में मजदूरी करते हैं लोग, मनरेगा में काम करते हैं, आशा आंगनवाड़ी की महिलाएं, आप अच्छी तरह सुन लो, चार जून के बाद आज दो सौ पचास रुपए मिलता है। नरेंद्र मोदी जी ने मनरेगा बंद कर रखा है, कम से कम लोगों को देते हैं। हम फिर से मनरेगा अच्छी तरह चालू करेंगे और दो सौ पचास रुपए नहीं चार सौ रुपए मनरेगा के लिए आपको मिलेगा। आशा और आंगनवाड़ी की महिलाएं जो amethi में अलग अलग काम करती हैं, मैं जानता हूं आपने मुझे बताया था कि आपको सही दाम नहीं मिलता, आपको सही आ, पैसा नहीं मिलता है। चार जून आपकी आमदनी हम दुगनी करने जा रहे हैं। जो आपको आज मिल रहा है दुगना आपको चार जून के बाद मिलेगा।
नरेंद्र मोदी जी ने यहां amethi की जनता पर आक्रमण किया। हम फूड पार्क लाए थे, फूड पार्क, हम फूड पार्क लाए थे। फूड पार्क से amethi बदल जाती, 40 अलग-अलग कारखाने लगते, यहां पे चिप्स के कारखाने, अचार के कारखाने, टमाटो केचप के, फूड प्रोसेसिंग के सारे के सारे कारखाने लगते। नरेंद्र मोदी जी ने वो आपसे छीना। फूड पार्क आपको रोजगार देता, फूड पार्क लाखों लोगों को यहां पे रोजगार देता, उनकी जिंदगी बदलता। नरेंद्र मोदी जी ने फूड पार्क छीना, छीन लिया। ट्रिपल आईटी छीन लिया। जो भी हमने यहां दिया वो नरेंद्र मोदी जी ने छीनने की कोशिश की। बहुत काम किया यहां पे हमने। यहां पे नेशनल हाईवे का जाल मैंने फैलाया, हर कोने में हमने नेशनल हाईवे amethi में फैलाया। amethi को बाकी हिंदुस्तान से जोड़ा। Petroleum institute, Rashtra Udan academy, HAL, BHEL, CRPF training camp, carbine वाली फैक्ट्री जिसके बारे में मैं आपको बताऊंगा, कार्बाइन वाली फैक्ट्री जिसका कॉन्ट्रैक्ट नरेंद्र मोदी जी ने कैंसिल किया अदानी जी की मदद करने के लिए, वो भी आपके हाथ से इन्होंने छीना। तो एक बात तो मैं आपसे कह रहा हूं, इंडिया की सरकार बनेगी, गारंटी करके कह रहा हूं, फूड पार्क यहां लगेगा, मैं लगाऊंगा। और वो शुरुआत है भाइयों और बहनों। हमने महिलाओं की बात की, अब मैं युवाओं से कहना चाहता हूं, amethi के युवाओं से कहना चाहता हूं, यहां पे आप पहले 5 बजे सुबह दौड़ते थे, सेना में जाने के लिए दौड़ते थे। नरेंद्र मोदी जी ने जवानों को मजदूर बनाया। हिंदुस्तान की हिस्ट्री में पहली बार जवानों को नरेंद्र मोदी ने अग्निवीर योजना के माध्यम से मजदूर बनाया। उनको 3 साल के बाद, 4 साल, 3 साल के बाद बाहर कर देंगे। दो अलग-अलग तरीके के शहीद, एक को शहीद का दर्जा मिलेगा, दूसरे को नहीं मिलेगा। एक को पेंशन मिलेगी, दूसरे को नहीं मिलेगी। और अगर आप आज देखें, जो लोग पहले सड़कों पे दौड़ते थे वो आज नहीं दौड़ते हैं, क्योंकि वो अग्निवीर नहीं बनना चाहते हैं, वो नॉर्मल जवान बनना चाहते हैं। मैं आपको कह रहा हूं, जैसे ही सरकार बनेगी, अगर 4 जून को बने, 4 जून को अग्निवीर को उठा के हम कूड़ेदान में फेंक देंगे।
उठाकर यूं कूड़ेदान के अंदर, और एक ही तरीके का शहीद होगा, सबको पेंशन मिलेगी, सबको कैंटीन मिलेगी, सबको इज्जत मिलेगी, सबको मेडल मिलेगा। भाई और बहनों, अग्निवीर सेना को नहीं चाहिए थी। अग्निवीर नरेंद्र मोदी जी ने अदानी जी की मदद करने के लिए सेना पर थोपा है। यह सेना नहीं चाहता, इसीलिए हम अग्निवीर योजना को कैंसिल कर रहे हैं, खत्म कर रहे हैं। अब amethi में लाखों युवा हैं जिनको नरेंद्र मोदी ने बेरोजगार बनाया, नोटबंदी की, गलत जीएसटी लागू की और आपको सड़क पे खड़ा कर दिया। और जब आपने रोजगार मांगा, नरेंद्र मोदी जी ने कहा, amethi के युवाओं, नाले में पाइप डालो, नाले में पाइप डालो, गैस निकलेगी, गैस से चूल्हा जलाओ, पकौड़े बनाओ। यह आपका अपमान है, amethi के हर युवा का अपमान है। भाई और बहनों, हम amethi के युवाओं को, हिंदुस्तान के युवाओं को एक अधिकार देने जा रहे हैं, पहली नौकरी गारंटीड, पहली नौकरी पक्की का अधिकार। बेरोजगार युवा, diploma holders, university graduate, college graduate, इन सबको यह अधिकार मिलेगा। पब्लिक सेक्टर में, प्राइवेट सेक्टर में, सरकारी अस्पतालों में, सरकारी कॉलेजेस यूनिवर्सिटीज में, सरकारी ऑफिसेज में एक साल की पक्की नौकरी मिलेगी, बेहतरीन ट्रेनिंग मिलेगी और बैंक अकाउंट में महीने का आठ हजार पांच सौ रुपए खटाखट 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 खटाखट, साल का एक लाख रुपया हिंदुस्तान के बेरोजगार युवाओं को पहली नौकरी पक्की स्कीम में हम देने जा रहे हैं। amethi में लाखों युवाओं को फायदा होगा। भाई और बहनों, आपके बैंक अकाउंट में लाखों रुपए आएंगे, महिलाओं के बैंक अकाउंट में आएंगे, युवाओं के बैंक अकाउंट में आएंगे, किसानों के बैंक अकाउंट में आएंगे। नरेंद्र मोदी जी ने आपके जेब में से पैसा निकाला, अदानी के जेब में डाला, सारे के सारे दुकानें बंद हो गई, फैक्ट्रियां बंद हो गई, नोटबंदी उन्होंने किया, महंगाई बढ़ गई। अब हमने आपके जेब में पैसा जैसे डाला, आप इस पैसे से माल खरीदोगे, कोई शर्ट खरीदेगा, कोई, कोई पैंट खरीदेगा, कोई मोबाइल फोन खरीदेगा, युवा मोबाइल फोन खरीदेंगे, स्कूटर खरीदेंगे, मोटरसाइकिल खरीदेंगे। जैसे ही आपका पैसा मार्केट में जाएगा, वैसे ही हिंदुस्तान की सारी की सारी कंपनियां एक बार फिर चालू हो जाएंगी और उन्हीं कंपनियों में हिंदुस्तान के करोड़ों युवाओं को रोजगार मिलेगा। और हमने पहली नौकरी पक्की स्कीम में उनकी ट्रेनिंग, एक साल की ट्रेनिंग भी करवा दी। तो एक प्रकार से हम हिंदुस्तान की अर्थव्यवस्था को जंप स्टार्ट कर रहे हैं। जैसे मोटरसाइकिल इंजन में पेट्रोल डाला जाता है, वैसे ही हम आपके जेब में पैसा डालकर हिंदुस्तान के अर्थव्यवस्था में पेट्रोल डाल रहे हैं, जंप स्टार्ट करने की तैयारी कर रहे हैं। भाइयों और बहनों, एक बात मैं आपसे कहना चाहता हूं। देखिए, किशोरी लाल शर्मा जी, किशोरी जी यहां आइए। ये आपके लिए ये आपके लिए 40 साल से ज्यादा से काम कर रहे हैं। मैं आपको बताना चाहता हूं, इन्होंने, आप सुनिए, अच्छी तरह सुनिए, 42 साल पहले आया था, जब मैं 12 साल का, 12 साल का बच्चा था, अपने पिता के साथ आया। 42 साल हो गए। और मैं आपको कहना चाहता हूं कि जो भी मैंने राजनीति में सीखा है वो amethi की जनता ने मुझे सिखाया है। 12 साल का था, पिताजी के साथ यहां आया। उस समय यहां पे सड़कें नहीं थी, ऊसर जमीन थी, कोई विकास नहीं था। और मैंने अपने आंखों से amethi का और मेरे पिता का जो रिश्ता था, जो प्यार था, जो मोहब्बत थी, मैंने अपने आंखों से देखी और वही मेरी भी राजनीति है। तो आप ये मत समझिए कि मैं रायबरेली से चुनाव लड़ रहा हूं। मैं आपका हूं, amethi का हूं, था और रहूंगा।
भाइयों और बहनों, चुनाव 2024 का चुनाव अलग चुनाव है। पहली बार किसी राजनीतिक पार्टी ने के पहली बार किसी राजनीतिक पार्टी ने, उनके नेताओं ने साफ कहा कि हम इस संविधान को खत्म कर देंगे, नष्ट कर देंगे, फेंक देंगे। भाई और बहनों, ये गांधी जी की, अंबेडकर जी की, जवाहरलाल नेहरू जी की और हिंदुस्तान के सारे के सारे नागरिकों की देन है। आप इसको मिटने दोगे? कोई शक्ति है दुनिया में जो इसको मिटा सकती है? पहला काम भाइयों और बहनों, संविधान की रक्षा करनी है। क्यों? क्योंकि ये आपकी आवाज है, ये आपका भविष्य है, इसमें आपका, आपकी सोच है। जो भी गरीबों के लिए हुआ है आज तक हिंदुस्तान में, चाहे जमीन का अधिकार हो, किसानों की मदद हो, हरी क्रांति, सफेद क्रांति, जो भी प्रगति हुई है भाइयों और बहनों, इस किताब के बल पर हुई है। ये ही आपकी प्रगति की नींव है और नरेंद्र मोदी इसको नष्ट करना चाहते हैं। अगर ये गायब हो जाएगा तो पब्लिक सेक्टर खत्म हो जाएगा, नौकरियां खत्म हो जाएंगी, महंगाई आसमान तक पहुंच जाएगी, रिजर्वेशन खत्म हो जाएगा और आपके जो सारे के सारे हक हैं वो एक के बाद एक, एक का बाद एक, एक के बाद आपसे छीन लिए जाएंगे। भाइयों और बहनों, सच्चाई यह है कि इसके बिना हिंदुस्तान में 22-25 अमीर लोगों के पास हक बचेंगे। किसानों के हक, मजदूरों के हक, युवाओं के हक, माताओं बहनों के हक सब छीन लिए जाएंगे। इसीलिए सबसे जरूरी काम है इस संविधान की रक्षा करना है, जान से रक्षा करना है, दिल से रक्षा करना है।
कुछ दिन पहले, पता नहीं आपने देखा नहीं देखा, कुछ दिन पहले नरेंद्र मोदी के आजकल बहुत इंटरव्यू चल रहे हैं, मीडिया वालों से इंटरव्यू कर रहे हैं, वही गोदी मीडिया वालों से, मोदी मीडिया वालों से। भाइयों और बहनों, ये मीडिया वाले जो हैं ये आपके नहीं हैं, ये हमारे नहीं हैं, ये अदानी अंबानी के हैं, ये नरेंद्र मोदी के हैं। आपने कभी मीडिया में किसान की बात सुनी है? मजदूर की सुनी है? बेरोजगारी, महंगाई कभी सुनी है मीडिया में? नहीं। तो नरेंद्र मोदी जी को आजकल इंटरव्यू कराया जा रहा है, कमरे में बैठाते हैं, दो तीन गोदी मीडिया वालों को साइड में बैठाते हैं, वहां टेलीप्रॉम्प्टर तो है नहीं, टेलीप्रॉम्प्टर तो रहे नहीं। मैंने, किसी ने मुझे एक इंटरव्यू भेजा, उसमें पत्रकार कहता है नरेंद्र मोदी जी से कि नरेंद्र मोदी जी, एक एक बड़ा इकोनॉमिस्ट है, उसने कहा कि हिंदुस्तान में अमीर बढ़ते जा रहे हैं, चुने हुए लोग और अमीर होते जा रहे हैं और गरीब लोग गरीब होते जा रहे हैं। पत्रकार ने नरेंद्र मोदी जी से पूछा कि आप इसके बारे में क्या सोचते हो कि अमीर अमीर होते जा रहे हैं और गरीब गरीब होते जा रहे हैं, इसके बारे में आप क्या सोचते हो? नरेंद्र मोदी जी का जवाब आता है, अकड़ के बोलते हैं, क्या सबको एक जैसा बना देना चाहिए? नरेंद्र मोदी जी चाहते हैं कि देश में अमीर लोग 22-25 लोग अमीर रहे और गरीब लोग गरीब रहे। भाई और बहनों, नरेंद्र मोदी जी ने 16 लाख करोड़ रुपया 22 लोगों का कर्जा माफ किया है। 22 लोगों का 16 लाख करोड़ रुपया, 16 लाख करोड़ रुपया मतलब 24 साल का मनरेगा का पैसा नरेंद्र मोदी जी ने 22 लोगों के जेब में डाल दिया। हमने कर्जा माफी की थी सत्तर हजार करोड़ रुपए की। नरेंद्र मोदी जी ने 24 साल अगर कर्जा माफी हो तो उतना पैसा नरेंद्र मोदी जी ने 22 लोगों का कर्जा माफ किया है।
अब सवाल उठता है कि कांग्रेस पार्टी और इंडिया गठबंधन क्या करेगी। मैं आपको आज amethi की जनता को, माताओं बहनों को यह बताने आया हूं, भाइयों और बहनों, अगर वो 22 अरबपति बना सकते हैं तो हम लोग, खड़गे जी, rahul gandhi, Akhilesh Yadav, हम करोड़ों लाखपति बना सकते हैं। amethi के गरीब लोगों से कह रहा हूं, अच्छी तरह सुनिए। 4 जून amethi के सारे के सारे गरीब लोगों की लिस्ट बनेगी, Uttar Pradesh के गरीब लो-, लोगों की लिस्ट बनेगी, हर प्रदेश के गरीब लोगों की लिस्ट बनेगी 4 जून। अभी ताली मत बजाओ, अभी मैंने बात बोली नहीं। 4 जून लिस्ट बनेगी। हर गरीब परिवार में से, amethi के हर गरीब परिवार में से एक महिला का नाम चुना जाएगा। एक महिला का नाम amethi के हर गरीब परिवार में से चुनी जाएगी। वैसे ही जैसे amethi में होगा वैसे पूरे हिंदुस्तान में होगा। और फिर 5 जून को हम कानून बना देंगे। भाइयों और बहनों, amethi के हर गरीब परिवार में एक महिला चुनी जाएगी, उसके बैंक अकाउंट में साल का 10,000 नए, 50 नए, 70,000 नए, 80 नए, 90 नहीं, साल का 1 लाख रुपया बैंक अकाउंट के अंदर। 4 जुलाई 8,500 रुपए बैंक अकाउंट के अंदर। 4 अगस्त 8,500 रुपए हर महीने पहली तारीख खटाखट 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 अंदर। मीडिया वाले जो बोलना चाहते हो बोलो, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। और मैं बता रहा हूं, ज्यादा बोला, ज्यादा बोला तो 1 लाख नहीं 2 लाख कर देंगे। मैं तंग आ गया हूं। 24 घंटा मीडिया वाले अमीरों की बात करते हैं, अंबानी की शादी दिखाते हैं, 8 करोड़ की घड़ी दिखाते हैं और गरीब, गरीबों की बात कभी नहीं करते। इसीलिए 1 लाख रुपए हर गरीब परिवार के बैंक अकाउंट में साल का 8,500 रुपए खटाखट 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 महीने का अंदर।
नरेंद्र मोदी जी ने किसानों का कर्जा माफ नहीं किया, amethi के सारे के सारे गरीब किसानों का कर्जा माफ हम करके दिखाएंगे। amethi में, uttar pradesh में आपको सही दाम नहीं मिलता। किसानों को अनाज के लिए, शुगर केन के लिए, आलू के लिए, गन्ने के लिए सही दाम नहीं मिलता। मार्केट में जाओ, कुछ भी खरीदो, उसका सही दाम मिलता है। चिप्स का पैकेट खरीदो, उस पे प्राइस लिखी होती है। मगर जब किसान अपनी मेहनत का अनाज, शुगर केन बेचना चाहता है तो उसे कहा जाता है भैया तुम्हें सही पैसे नहीं मिलेंगे, सही दाम नहीं मिलेगा। इसीलिए amethi के सारे के सारे किसानों अच्छी तरह सुनो, 4 जून के बाद कानूनी मिनिमम सपोर्ट प्राइस आपको मिलेगी। आपके मेहनत का सही पैसा आपको हिंदुस्तान की सरकार, इंडिया की सरकार देगी। यहां पे amethi में मजदूरी करते हैं लोग, मनरेगा में काम करते हैं, आशा आंगनवाड़ी की महिलाएं, आप अच्छी तरह सुन लो, 4 जून के बाद आज 250 रुपए मिलता है। नरेंद्र मोदी जी ने मनरेगा बंद कर रखा है, कम से कम लोगों को देते हैं। हम फिर से मनरेगा अच्छी तरह चालू करेंगे और 250 रुपए नहीं 400 रुपए मनरेगा के लिए आपको मिलेगा। आशा और आंगनवाड़ी की महिलाएं जो amethi में अलग-अलग काम करती हैं, मैं जानता हूं आपने मुझे बताया था कि आपको सही दाम नहीं मिलता, आपको सही, अ, पैसा नहीं मिलता है। 4 जून आपकी आमदनी हम दुगनी करने जा रहे हैं। जो आपको आज मिल रहा है दुगना आपको 4 जून के बाद मिलेगा। नरेंद्र मोदी जी ने यहां amethi की जनता पर आक्रमण किया। हम फूड पार्क लाए थे, फूड पार्क, हम फूड पार्क लाए थे। फूड पार्क से amethi बदल जाती, 40 अलग-अलग कारखाने लगते। यहां पे चिप्स के कारखाने, अचार के कारखाने, टमाटो केचप के, फूड प्रोसेसिंग के सारे के सारे कारखाने लगते। नरेंद्र मोदी जी ने वो आपसे छीना। फूड पार्क आपको रोजगार देता, फूड पार्क लाखों लोगों को यहां पे रोजगार देता, उनकी जिंदगी बदलता। नरेंद्र मोदी जी ने फूड पार्क छीना, छीन लिया, ट्रिपल आईटी छीन लिया। जो भी हमने यहां दिया वो नरेंद्र मोदी जी ने छीनने की कोशिश की। बहुत काम किया यहां पे हमने। यहां पे नेशनल हाईवे का जाल मैंने फैलाया, हर कोने में हमने नेशनल हाईवे amethi में फैलाया।
amethi को बाकी हिंदुस्तान से जोड़ा। Petroleum institute, Rashtriya Udan academy, HAL, BHEL, CRPF training camp, carbine वाली फैक्ट्री जिसके बारे में मैं आपको बताऊंगा, कार्बाइन वाली फैक्ट्री जिसका कॉन्ट्रैक्ट नरेंद्र मोदी जी ने कैंसिल किया अदानी जी की मदद करने के लिए, वो भी आपके हाथ से इन्होंने छीना। तो एक बात तो मैं आपसे कह रहा हूं, इंडिया की सरकार बनेगी, गारंटी करके कह रहा हूं, फूड पार्क यहां लगेगा, मैं लगाऊंगा। और वो शुरुआत है भाई और बहनों। हमने महिलाओं की बात की, अब मैं युवाओं से कहना चाहता हूं, amethi के युवाओं से कहना चाहता हूं, यहां पे आप पहले 5 बजे सुबह दौड़ते थे, सेना में जाने के लिए दौड़ते थे। नरेंद्र मोदी जी ने जवानों को मजदूर बनाया। हिंदुस्तान की हिस्ट्री में पहली बार जवानों को नरेंद्र मोदी ने अग्निवीर योजना के माध्यम से मजदूर बनाया। उनको 3 साल के बाद, 4 साल, 3 साल के बाद बाहर कर देंगे। दो अलग-अलग तरीके के शहीद कूड़ेदान में फेंक देंगे, उठाकर यूं कूड़ेदान के अंदर, और एक ही तरीके का शहीद होगा, सबको पेंशन मिलेगी, सबको कैंटीन मिलेगी, सबको इज्जत मिलेगी, सबको मेडल मिलेगा। भाई और बहनों, अग्निवीर सेना को नहीं चाहिए थी। अग्निवीर नरेंद्र मोदी जी ने अदानी जी की मदद करने के लिए सेना पर थोपा है। यह सेना नहीं चाहता, इसीलिए हम अग्निवीर योजना को कैंसिल कर रहे हैं, खत्म कर रहे हैं। अब amethi में लाखों युवा हैं जिनको नरेंद्र मोदी ने बेरोजगार बनाया, नोटबंदी की, गलत जीएसटी लागू की और आपको सड़क पे खड़ा कर दिया। और जब आपने रोजगार मांगा, नरेंद्र मोदी जी ने कहा, amethi के युवाओं, नाले में पाइप डालो, नाले में पाइप डालो, गैस निकलेगी, गैस से चूल्हा जलाओ, पकौड़े बनाओ। यह आपका अपमान है, amethi के हर युवा का अपमान है। भाई और बहनों, हम amethi के युवाओं को, हिंदुस्तान के युवाओं को एक अधिकार देने जा रहे हैं, पहली नौकरी गारंटीड, पहली नौकरी पक्की का अधिकार।
बेरोजगार युवा, diploma holders, university graduate, college graduate, इन सबको यह अधिकार मिलेगा। पब्लिक सेक्टर में, प्राइवेट सेक्टर में, सरकारी अस्पतालों में, सरकारी कॉलेजेस यूनिवर्सिटीज में, सरकारी ऑफिसेज में एक साल की पक्की नौकरी मिलेगी, बेहतरीन ट्रेनिंग मिलेगी और बैंक अकाउंट में महीने का आठ हजार पांच सौ रुपए खटाखट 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 को फायदा होगा। भाई और बहनों, आपके बैंक अकाउंट में लाखों रुपए आएंगे, महिलाओं के बैंक अकाउंट में आएंगे, युवाओं के बैंक अकाउंट में आएंगे, किसानों के बैंक अकाउंट में आएंगे। नरेंद्र मोदी जी ने आपके जेब में से पैसा निकाला, अदानी के जेब में डाला, सारे के सारे दुकानें बंद हो गई, फैक्ट्रियां बंद हो गई, नोटबंदी उन्होंने किया, महंगाई बढ़ गई। अब हमने आपके जेब में पैसा जैसे डाला, आप इस पैसे से माल खरीदोगे, कोई शर्ट खरीदेगा, कोई, कोई पैंट खरीदेगा, कोई मोबाइल फोन खरीदेगा, युवा मोबाइल फोन खरीदेंगे, स्कूटर खरीदेंगे, मोटरसाइकिल खरीदेंगे। जैसे ही आपका पैसा मार्केट में जाएगा, वैसे ही हिंदुस्तान की सारी की सारी कंपनियां एक बार फिर चालू हो जाएंगी और उन्हीं कंपनियों में हिंदुस्तान के करोड़ों युवाओं को रोजगार मिलेगा। और हमने पहली नौकरी पक्की स्कीम में उनकी ट्रेनिंग, एक साल की ट्रेनिंग भी करवा दी। तो एक प्रकार से हम हिंदुस्तान की अर्थव्यवस्था को जंप स्टार्ट कर रहे हैं। जैसे मोटरसाइकिल इंजन में पेट्रोल डाला जाता है, वैसे ही हम आपके जेब में पैसा डालकर हिंदुस्तान के अर्थव्यवस्था में पेट्रोल डाल रहे हैं, जंप स्टार्ट करने की तैयारी कर रहे हैं। भाइयों और बहनों, एक बात मैं आपसे कहना चाहता हूं। देखिए, किशोरी लाल शर्मा जी, किशोरी जी यहां आइए, ये आपके लिए ये आपके लिए 40 साल से ज्यादा से काम कर रहे हैं। मैं आपको बताना चाहता हूं, इन्होंने, आप सुनिए, अच्छी तरह सुनिए, 42 साल पहले आया था, जब मैं 12 साल का, 12 साल का बच्चा था, अपने पिता के साथ आया।
बयालीस साल हो गए और मैं आपको कहना चाहता हूं कि जो भी मैंने राजनीति में सीखा है वो amethi की जनता ने मुझे सिखाया है। बारह साल का था, पिताजी के साथ यहां आया। उस समय यहां पे सड़कें नहीं थी, ऊसर जमीन थी, कोई विकास नहीं था और मैंने अपने आंखों से amethi का और मेरे पिता का जो रिश्ता था, जो प्यार था, जो मोहब्बत थी, मैंने अपने आंखों से देखी और वही मेरी भी राजनीति है। तो आप ये मत समझिए कि मैं रायबरेली से चुनाव लड़ रहा हूं। मैं आपका हूं, amethi का हूं, था और रहूंगा। भाइयों और बहनों, चुनाव 2024 का चुनाव अलग चुनाव है। पहली बार किसी राजनीतिक पार्टी ने कि पहली बार किसी राजनीतिक पार्टी ने, उनके नेताओं ने साफ कहा कि हम इस संविधान को खत्म कर देंगे, नष्ट कर देंगे, फेंक देंगे। भाई और बहनों, ये गांधी जी की, अंबेडकर जी की, जवाहरलाल नेहरू जी की और हिंदुस्तान के सारे के सारे नागरिकों की देन है। आप इसको मिटने दोगे? कोई शक्ति है दुनिया में जो?